Good morning all of you, I am your English teacher, my topic is A to Z small letters आज हम small letters में circle दा correct word करेंगे circle जैसे कि ये letters हैं, letter means A for apple, D for duck, E for elephant तो उस पर आपने picture को identify करते हुए one letter पे circle करना है, one letter कौन सा, जो right है, A for apple आप D को तो right circle करेंगे न, D for तो duck होता है, ये duck नहीं बनी हुई है E for elephant, elephant भी नहीं है ये, ये क्या बना हुआ है, कौन सी picture है करिए identify करिए, A for apple, तो क्या है ये आपका, A for apple तो आप इसको circle करें ये आपका हो गया A for apple, next आजाता है आपका ये Z for zip है, क्या है जिप तो इसमें आप तेखेंगे Z कहां लिखा हुआ है ये क्या लिखा हुआ है, पहले आप इसको बोले A, Z, E तो आपने किसको circle करना है, Z को, तो आप circle करिए इसको Z अब next को क्या आजाता है हमारा आज, कौन सा है tomato, T for tomato तो ये रहा हमारा tomato, आप बोलेंगे इसको भी G, H, T तो अब हम क्या कर देंगे, T को circle कर देंगे तो next हमारा क्या आगया, O for owl O, P, Q हमने O को circle कर देना है next क्या आजाता है हमारा की, ये क्या बनी हुई है की, चाबी, ताला खोलती है ना आप इससे तो की, K for की आगया आपका इसको circle कर देंगे आप ठीक है, L, M, K K को circle कर दिया अब आप देख रहे हैं, जिनको circle किया है ना इनको color करना है आपने ठीक है, इनको color करेंगे बस सिरफ उसी को color कर दो जो आपने circle किया है, अब आप इसको एक बर ही बोले A, D, E A circle A, Z, E Z circle हो गया हमारा Q, G, H, T T को circle कर दिया हमने O, P, Q Q को circle कर दिया O, sorry, O O for owl L, M, K K for key को circle कर दिया तो आपने यह copy में काम करना है बटा ओके और book reading जरूर करनी है हमारे exam स्टार्ट होने वाले है अब मैंने इसमें A to Z करवाया है आपको तो अगर कोई भी letters आते है A to V आता है, A to Z आता है तो आपने इसको prepare रहना है आपने ओके आपने